Hello Everyone, Aaj Ke Is Video Me Hm Baat Krne Wale Hai डाबर Triphala Churna के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल कब्ज़ की प्रॉब्लम, गैस की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये काफ़ी पॉपुलर मेडिसिन है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं डाबर Triphala Churna के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है और ये कौन-कौन से पर्पज़ों में फ़ायदेमंद होता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं डाबर Triphala Churna, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाती है। इसकी साठ से पचास रुपये की प्राइस में आपको बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। हमने बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे, बारे में जाना Triphala Churna के बारे में। बात करते हैं Triphala Churna में क्या-क्या कॉम्बिनेशनों से मिलकर बनाया जाता है। तो इसमें आंवला, बिभीतकी, इसके अलावा हरीतकी जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशनों से मिलकर बनाया जाता है। बात करें इन सभी में क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो यह एक तरह का काफ़ी अच्छा लैक्सेटिव के रूप में माना जाता है। इसके अलावा एंटासिड, इसके साथ ही साथ anti gout, antioxidant, anti inflammatory, antipyretic, anti analgesic, antibacterial, इसके अलावा डाइजेशन को स्टिमुलेट करने के लिए, इसके साथ ही साथ ये काफ़ी अच्छा फैट बर्नर भी है। इसके साथ ही साथ ये इम्यूनिटी मॉड्यूलेटर है, जो कि इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ओवरऑल अगर बात करें Triphala Churna के इस्तेमाल करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, तो इसके काफ़ी गजब का फ़ायदा होता है। ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कब्ज़ की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा यह गैस, एसिडिटी, जी मिचलाना, अफरा बनना पेट में जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उन सभी पर्पज़ों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा इसे ओबिसिटी के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं, वज़न को घटाने के लिए, मोटापा को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसे जॉन्डिस जैसे पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। पायरिया, निमोनिया, खून की कमी, अनीमिया जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं, बहुत ज़्यादा कफ होता है, तो उन सभी पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। या काफ़ी पर्पज़ों में, मल्टीपल पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल किया जाता है, जो कि हमारी बॉडी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। पर इसे बहुत ज़्यादा यूज़ कब्ज़ और गैस, एसिडिटी, वॉमिटिंग, जी मिचलाना जैसे पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। बात करें इसका क्या डोज होता है, अगर आप इसे कब्ज़ की प्रॉब्लम में लेते हैं तो आप इसे गुनगुने पानी में, एक गिलास गुनगुने पानी में एक चम्मच मिला करके आप इसे ले सकते हैं रात को सोते वक्त, दिन में एक बार, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, आपकी कब्ज़ की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। नॉर्मली आप इसे दिन में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं अपने हेल्दी को बनाए रखने के लिए। इसके साथ ही साथ और भी जो भी मल्टीपल पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल किया जाता है, तो इसके साथ और भी मेडिसिन चलती हैं आयुर्वेदिक, और उनके साथ काफ़ी जल्दी आपकी प्रॉब्लम को रिकवरी करने में मदद करता है। बात करें इसके क्या साइड इफेक्ट होगा, तो इसका किसी भी तरह कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो नॉर्मल स्टेज पे वॉमिटिंग, सर में दर्द, इस तरह के साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। किसे नहीं लेना है, अगर आप क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है या प्रेग्नेंट लेडी हैं या आपको किसी भी तरह का ब्लीडिंग प्रॉब्लम है, तो उन सभी पर्पज़ों में डॉक्टर से सलाह और रेख देख के बाद ही आप इसे इस्तेमाल करें। तो यही था Triphala Churna के बारे में जानकारी। तो अगर आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको ये वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.